Hello dear friend, welcome to our YouTube channel WsBccClasses। तो फ्रेंड्स यहाँ पर टेक्निकल मैनुअल का चैप्टर नंबर 17 जिसमें पार्ट थर्ड आप लोग को देखने को मिलेगा, जो काफ़ी इंपॉर्टेंट होगा, सम इंपॉर्टेंट यूजफुल यूनिट जो आपको काफ़ी उपयोग होगा सभी पोस्ट के लिए। तो यहाँ पर एक दो जो है ऑप्शन में दिखा दिए हैं, तो वीडियो को लाइक कीजिए, इस दोस्तों में फटाफट शेयर कर दीजिए। और चैनल पर नए हैं तो चैनल पर जाएँ, पहले बार इस वीडियो को देख रहे हैं तो चैनल पर जाएँ, चैनल के रेड कलर के बटन को सब्सक्राइब करें और ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें। सब्सक्राइब कर लेने के बाद बेल आइकन को प्रेस कर ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें।
तो इस तरह जो है आप लोग बेल आइकन को प्रेस कर ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर दीजिए, ताकि जैसे मैं ऑनलाइन आऊँ, मेरा मतलब जैसे कोई नया वीडियो डालूँ तो उसका नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे। बात कर लेटेस्ट अपडेट की, तो उससे पहले मैं आप लोग को बता दूं कि वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको BTSC, PRD और LRC का ग्रुप लिंक मिल जाएगा, तो उसे ज्वाइन कर लीजिए। आप स्टडी मटेरियल आप प्राप्त करना चाहते हैं तो WsBccClasses को ज्वाइन कीजिए, और जॉब रिलेटेड अपडेट चाहते हैं तो जॉब अलर्ट 24x7 को ज्वाइन कर लीजिए। सभी का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। लेटेस्ट अपडेट में यहाँ पर सभी तरह के ट्रेनिंग मटेरियल ही अभी आप उपलब्ध कराए जा रहे हैं चैनल पर, आप आकर के देख सकते हैं। तो चलिए डायरेक्ट आते हैं, यहाँ से हम लोग देख लेते हैं जानकारी को। तो यहाँ पर जो यूनिट लिए हैं ये काफ़ी इंपॉर्टेंट यूनिट है, जो कि पार्ट थर्ड के रूप में होगा आप लोगों के लिए, जो सभी पोस्ट के लिए यहाँ पर जो है काफ़ी फ़ायदेमंद होगा। तो यहाँ से देख सकते हैं ज़मीन के मापने के फॉर्मूले, है ना। तो देख लीजिए, एक जरीब में यानी कि 100 करी होता है, एक करी में 7.92 इंच होता है, 12 इंच में एक फीट होता है, 12 इंच बराबर एक फीट, एक फीट बराबर 3 फीट बराबर एक गज, 3 फुट की बराबर एक धुर की, 20 धुर की बराबर एक धुर, और 20 धुर बराबर एक कट्ठा होता है, और 20 कट्ठा बराबर कितना होता है, एक बीघा होता है, और एक कट्ठा बराबर 3.125 डिसमिल होता है, और एक बीघा बराबर 62.5 डिसमिल होता है, एक एकड़ बराबर 100 डिसमिल होता है, एक हेक्टेयर बराबर 250 डिसमिल होता है। यहाँ से समझ में आ गया। और यहाँ से देख सकते हैं कि ज़मीन का मापन हम लोगों को डिसमिल, एकड़ और हेक्टेयर में ही करना है, ये बात दिमाग में रखिएगा। और साथ ही साथ नीचे देख सकते हैं भू माप जो है स्केल का अध्ययन, गुनिया साधारणतः 2 इंच का होता है, है ना, जो मापा जाता है स्केल पर। तो यहाँ पर 2 इंच बराबर होता है 100 करी, और 1 सेंटीमीटर बराबर हो जाता है 20 करी। और इधर देखा जाए सेकेंड पॉइंट, सेकेंड पॉइंट में अगर ज़्यादातर नक्शा जो है, नक्शा में पैमाना 16 इंच बराबर 1 मील होता है, तो उस हिसाब से 1 सेंटीमीटर बराबर कितना 39.60 मीटर होता है। 1 सेंटीमीटर बराबर 20 करी यानी कि 2 चैन होता है। एक सौ एक सौ करी का एक चैन, 200 हुआ तो दो कर, मतलब 2 चैन हो जाएगा। और 20 मिलीमीटर बराबर 200 करी होता है, तो 1 मिलीमीटर बराबर कितना हो जाएगा 200/10 यानी कि 20 करी इसका आंसर हो जाएगा, 20 करी हो जाएगा। एक बात यहाँ पर ये याद रखिएगा, 1/2 यानी कि हाफ मिलीमीटर से कम होने पर नेत्रनुमान, है ना, की सहायता से 1/4 मिलीमीटर करी पाया जाता है। यहाँ से ये बात दिमाग में रखिएगा। नेक्स्ट है आपका पैमाना बारह इंच बाईस बत्तीस इंच बराबर एक मील, यानी कि करी के आधार पर देखा जाए तो एक सेंटीमीटर बराबर सौ करी और दस मिलीमीटर बराबर सौ करी, और तो एक मिलीमीटर बराबर दस करी, तो एक मिलीमीटर बराबर दस करी, तो यहाँ पर ये हंड्रेड बाई टेन हो जाएगा तो कितना हो जाएगा, दस करी ही होगा। नेक्स्ट है आपका कि पैमाना चौंसठ इंच बराबर एक मील, यानी कि इसका रेशियो जो होता है one ratio nine hundred ninety हो जाता है। करी के आधार पर अगर देखा जाए यहाँ पर तो एक सेंटीमीटर बराबर पचास करी, तो दस मिलीमीटर बराबर कितना, पचास करी, तो एक मिलीमीटर बराबर कितना हो जाएगा, पाँच करी, यानी कि पचास बटा दस यानी कि पाँच हो जाएगा, पाँच करी हो जाएगा। नेक्स्ट को देख लेते हैं। अब यहाँ पर पैमाना जो है बहुत अलग अलग तरह से भी यूज किए जाते हैं, जैसा कि देख सकते हैं पैमाना हो गया, भूमि पर देख सकते हैं कितना मील होता है और आशय इसका देख सकते हैं। एक इंच यानी कि पच्चीस मील, यानी कि ग्रेट ट्रिगोनोमेट्रिकल सर्वे नक्शे के लिए, जो ट्रिगोनोमेट्रिकल जो होगा उसके लिए। उसके बाद एक इंच बराबर सोलह मील प्रांत के नक्शे के लिए, एक इंच बराबर आठ मील जिले के भौगोलिक मानचित्र तैयार करने के लिए, एक इंच बराबर चार मील ये भी उसी के लिए। उसके बाद एक इंच बराबर एक मील जिला का नक्शा जिसमें नवा नवाजियात की सीमाएं दिखलाई जाती है। नेक्स्ट है कि चार इंच बराबर एक मील यानी कि कास्का छावनी आबादी की मापी हेतु, और सोलह इंच बराबर एक मील यानी कैंस्टल सर्वे हेतु। उसके बाद बत्तीस इंच बराबर एक मील, बत्तीस इंच यानी कि एक मील जो है कह सकते हैं धान के छोटे छोटे खेतों की नापी हेतु, और चौंसठ इंच एक मील यानी कि गांव एवं कस्बा की आबादी की नापी हेतु, एक सौ अट्ठाईस इंच बराबर एक मील अत्यंत घनी आबादी की नापी हेतु। तो उम्मीद करते हैं यहाँ से जो भी यूनिट देखे हैं वो काफ़ी इंपॉर्टेंट होगा आप लोग के लिए। तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, वीडियो लाइक भी करें, और लास्टली आप नए हैं चैनल पर तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें। तो फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कोई न्यू अपडेट के साथ, तब तक के लिए bye, take care and bye bye.